असलाम लेकूम, वेलकम बैक टू माई चैनल, एक न्यू रेसिपी के साथ मैं आप सब को वेलकम कहती हूँ, आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ, बहुत ही फलफी और बहुत ही मज़ेदार ओमलेट की रेसिपी, आपने बहुत रहा के ओमलेट ट्राइ किये होंगे, लेकिन ये ओमलेट काने में बहुत ही ज़ादा अमेजिंग है, और जब भी आप ट्राइ करेंगे, बहुत ही पर्फेक्ट बनेगा, तो क्या टीप्स और ट्रिक्स होती है, जिससे ओमलेट बहुत ही मज़ेदार बनता है, बहुत ही फलफी बनता है, और तूटता भी नहीं ह पकाते हुए तो रेसीपी को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है जरूर सब्सक्राइब कीजिए का बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताके आने वाले वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और इस आमलेट की एक खास पाद वाश नहीं करना पहले अच्छे से धो लीजिएगा और फिर कट कीजिएगा इससे क्या होता है कि पानी के रिलीज कर देता है तो हमें इसमें पानी की कॉंटिटी बहुत कम चाहिए यानि कि आलो बिल्कुल राइ होना चाहिए और मैंने इसे पहले वाश कर लिया था ओमलेट खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है और आप इसे बगार पराथे के बगार सेंड़िश वगरा के भी इंजॉय कर सकते हैं और बच्चों को लंच बोक्स में दे सकते हैं बहुत ही बेस्ट रेसिपी है बच्चे पीजा समझ के इसको इंजॉय करेंगे तो यहाँ देखे मैंने इसकी कटिंग करना स्टार्ट कर दी है और बारीक बारीक सी इसकी कटिंग कर रही हूं इसी तरह से मैं सारे पोटाइटोस को कट कर लूँगी तो देखे कटिंग मैंने कर ली है और कटिंग करने के बाद ही हमने इसको फोरण से कुक करना स्टार्ट कर देना है इसको रखेंगे नहीं और ना ही इसे काटने के बाद वाश करेंगे तो यहां पर एक मैंने ले लिया है fry pan और इसमें मैंने add कर दिया है oil 1 tablespoon के बराबर और इसमें मैं add कर दूंगी potatoes जैसे ही oil गरम होगा तो हमने potatoes add कर देने हैं और इनको cook कर लेना है इस time पर जादा spices add नहीं करेंगे सिर्फ मैं इसमें नमक add करूंगी और इसे अच्छा सा cook कर ले और यहां पर मैंने नमक add कर दिया है according to your taste and flavor है अच्छी तरह से cook कर लेते हैं और इने हमने हलका सा golden color दे देना है इस time पर potato को पकाने का मकसद एक ही है कि इसमें जितना भी moisture है जितना भी यह पानी release करते हैं यह अच्छे से dry हो जाए इसी से perfect omelette बनेगा इसको अब हमने उत कर लेती हूं आलों को मैंने ठंडा कर लिया था और अब हमने further ingredients डालना स्टार्ट करनी है यह एक किसम का mixed vegetable का omelette बन रहा है जो काफी healthy है हमारे लिए तो जरूर इस recipe को try कीजेगा सबसे पहले इसमें add कर देंगे गाजर यह grated गाजर है और इसको मैंने grate कर लिया था और आप चाहें तो cut करके भी add कर सकते हैं इसमें add कर देंगे शिम्ला मेर्च जो खाने में बहुत अची लगती साथ ही हरी मेर्च add कर देंगे और इससे omelette का flavor बहुत ही enhance हो जाता है अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो skip भी कर सकते हैं साथ ही हम प्याज add कर देंगे एक spices नहीं add करेंगे simply इसी को mix करेंगे चार अदद मैंने अंडे लिए हैं क्योंकि यह चार लोगों के लिए omelette बना रही हूं मैं तो पहले आपने बॉल अलग लेकर उसमें अंडों को तोड़ना है फिर इसमें add कीजिए का उसे यह डर नहीं होता कि कोई अंडा खराब ना न मिक्स कर सकते हैं बस आपने hand whisker इसमें नहीं यूज करना उससे potatoes बिल्कुल ही mix हो जाएंगे तो यहां पर आप spices डालना स्टार करते हैं सबसे पहले add कर देंगे लाल मिर्च इसके साथ नमक add कर देंगे according to your taste and flavor है हर चीज साथ ही मैं add कर दूँगी थोड़ी सी हल्दी इससे एक दफा से दुपारा अच्छी तरहां से mix कर लेंगे और हलके हातों से mixing करेंगे इस टाइम पर और mix करने के बाद बस इसकी अब हमने cooking स्टार्ट करनी है सबजियों का color आप देख सकते हैं किस कदर इसमें अच्छा लग रहा है और सबसे बढ़के एक बात है कि काफी healthy यह एक टेबल स्पून के बराबर मैंने इसमें एड कर दिया है और हलका सा इसे गरम करेंगे और साथ ही जो अभी हमने mixture बनाया है वह इसमें एड कर देंगे तो इस चरह से एड कीजिए का अच्छे से हिला लीजिए का ताकि एक तरह से हर तरफ से इसका लेवल बन जाए तो अ नीचे से यह कलर भी थोड़ा सा चेंज करेगा लेकिन उपर वाला जो कलर आएगा वह बहुत ही परफेक्ट रहता है तो तेखे मैंने इसे कवर करके रखा था तकरीबन 7 मिनिट्स के लिए तो बहुत अच्छे से यह हार्ट भी हो चुका है नीचे से और तमाम जो सबजिय ही यह टान हो जाएगा यह देखे कितना जबरदस था इसका कलर आया है तो वही पैन हम दुबारा यूज कर लेंगे और जो आमलेट फिलिप किया था इसके उपर रख देंगे और नीचे वाला जो पार्ट है इसका वह अच्छे से कुक हो जाएगा दुबारा से कवर कर दे और खाने में बहुत ही जादा टेस्टी होगा अब इसको दुबारा से हमने टन कर लेना है जो उपर वाली साइड है इसकी वह मैं आपको दिखाती हूं किस कदर जबर्दस बनी है तो बहुत ही परफेक्ट सा हमारा यह आमलेट रेडी हो चुका है और बहुत ही फलफी बनत है खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है आप बच्चों को यह जरूर बना के दीजिए उपर आप कैच्चप भी लगा सकते हैं मायनीस भी लगा सकते हैं बच्चे पीजा समझ के इसको जरूर इंज्वाय करेंगे तो यह देखे मैं आपको कट करके दिखाती हूं और अंद आने वाली वीडियो के सारा नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें थैंक्स वर वाचिंग अलाहाफेज